Hey guys, welcome back to my channel. आज मैं moong dal namkeen की रेसिपी शेयर कर रही हूँ। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इसकी रेसिपी। यहाँ पे मैं एक बाउल में मूंग दाल ले रही हूँ और इसी के साथ पानी भी डाल दूँगी। और दो से तीन घंटे तक अच्छी तरह इसको पानी के साथ फुला लेंगे। ये देखिए, दो घंटे के बाद काफ़ी अच्छे से फूल गई है। अब इसको मैं एक छलनी में डालकर सारे पानी को छान लूँगी। अराउंड दस से पंद्रह मिनट इसको ऐसे ही छोड़ देंगे। सारे पानी निकल जाने के बाद एक कॉटन का कपड़ा डालेंगे और उसके ऊपर फुले हुए दाल को बिछा लेंगे और अच्छी तरह फैला लेंगे ताकि जिससे मूंग दाल जो है काफ़ी अच्छे से पानी निकल जाए। अराउंड आधा घंटा रखेंगे जिससे वो ऑलमोस्ट आधा ड्राई हो जाएगा, ऐसा हो जाएगा। जितना ज़्यादा वो ड्राई होगा उतना अच्छा है। तो आधा घंटा काफ़ी है क्यों अब मैं पहले से यहाँ पे कढ़ाई में तेल डाल के रखी थी गरम करने के लिए। और मैं छलनी में ही डालकर मूंग दाल को फ्राई कर रही हूँ। इससे क्या तेल जो है सारे निकल जाएँगे। तो मैं लगातार यहाँ पे चलाती भी रहूँगी और ये मीडियम से हाई फ्लेम पे ही रखेंगे। ये देखिए अभी जो है इसको थोड़ा टाइम लगता है फ्राई होने के लिए। सो ये अभी पूरा बबल्स आ रहा है ना, जब ये अच्छी तरह फ्राई हो जाएगा, मतलब जब ये रेडी होने लगेगा तो बबल्स जो है वो कम होते जाएँगे। तभी ये बहुत अच्छे से टाइम लेता है। अराउंड पाँच मिनट, सात मिनट तो लग ही जाता है एक राउंड निकालने में। तो अभी देखिए धीरे धीरे बबल्स जो है वो कम होने लगेंगे, तब वो पकना क्रिस्पी होना शुरू हो जाएँगे। मैं इसको लगातार चलाती रहूँगी और इसको आप अच्छी तरह स्टोर कर के रख सकते हैं रूम टेम्परेचर में। देखिए धीरे धीरे बबल्स जो है ये कम हो गए हैं और जो मूंग दाल है वो काफ़ी हल्के भी होते जाएँगे। आप जब चलाएँगे तो आपको पता चलने लगेगा कि मूंग दाल जो है काफ़ी लाइट वेट हो रहा है। पर ये अभी भी इसको थोड़ा और पकाना, ये पाँच मिनट में इतना पका है। अब मैं इसको थोड़ी देर और रखूँगी, मीडियम कभी हाई फ्लेम, लो फ्लेम पे नहीं रखेंगे। ये देखिए सारे बबल्स जो अभी ख़त्म हो गए हैं, that means ये अभी रेडी हो रहा है और कलर भी थोड़ा सा चेंज हो गया है। तो बबल कम होने से ही पता चलता है और इसकी साउंड भी जो है क्रिस्पी साउंड आ जाएगी। ये देखिए काफ़ी अच्छे से रेडी हो गया। अब मैं इसको किचन टॉवल पे निकाल लूँगी जिससे कि एक्स्ट्रा तेल जो है वो निकल जाएँगे। और ऐसे ही मैं सारे मूंग दाल को फ्राई कर लूँगी, डीप फ्राई कर लूँगी।
ये देखिए, ये भी रेडी हो गया। मैं इसको भी वापस से किचन टॉवल पे निकाल लेती हूँ। अब मैं इसको थोड़ा फैला लूँगी, जिससे क्या कि थोड़े से ठंडे हो जाए और टिश्यू पेपर से ही मैं इसको एक्स्ट्रा ऑयल ट्राई करूँगी निकालने के लिए। ये जब ठंडा हो जाएगा तो बहुत ही क्रिस्पी साउंड होता है। ये इसको मैं एक बर्तन में निकाल लेती हूँ दूसरे बाउल में। अब मैं यहाँ पे चाट मसाला डाल रही हूँ और नमक डाल रही हूँ अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग और अच्छी तरह मिक्स कर लेंगे। अगर आपको स्पाइसी पसंद है तो आप यहाँ पे लाल मिर्च भी डाल सकते हैं, अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कोई भी मसाला यहाँ पे डाल सकते हैं। ये रेडी हो गया। होप आपको ये रेसिपी पसंद आई होगी। पसंद आए तो एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। Thanks for watching.